हेलो दोस्तों, welcome to Shreeji Pathshala. आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो लेक्चर में, जो कि हमारा सेकंड लेक्चर होने वाला है टाइप्स ऑफ Chemical Reaction का। इसमें हम बाकी की जो तीन Reaction हमारी बची थी, displacement reaction, double displacement reaction और Oxidation एंड Reduction reaction, वो कवर करने वाले हैं। इससे पहले जो मैंने लेक्चर अपलोड किया था उसमें मैंने आपको दो Chemical Reaction के टाइप बताए थे, जो कि था हमारा combination reaction and decomposition reaction. तो जिस किसी ने भी वो लेक्चर नहीं देखा है तो कृपया करके आप उसको देख लें, ये मेरी आपसे पर्सनली रिक्वेस्ट है सभी से, ठीक है। तो हम बाकी के जो तीन टाइप्स हैं Chemical Reaction के वो हम पढ़ने पढ़ेंगे, ठीक है। तो हेडिंग लगा लीजिए, types of Chemical Reaction, types of Chemical Reaction. ये लेक्चर नंबर सेकंड है, ठीक है ना। तो देखिए इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला Chemical Reaction हम इसमें पढ़ने वाले हैं जो कि हमारा Displacement reaction का, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Displacement reaction क्या होती है? Displacement reaction, Displacement reaction देखिए Displacement reaction में होता क्या है कि जब कोई एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को रिप्लेस कर देता है तब हम कहते हैं कि Displacement reaction हुई है। कहने का मतलब ये है, अगर कोई एलिमेंट है, अगर वो किसी एक एलिमेंट को डिस्प्लेस कर देता है और उसकी जगह खुद आकर चिपक जाता है तो उसको हम बोलते हैं कि भैया Displacement reaction हो गई। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू हम समझें तो ये ए बी है प्लस सी है, या फिर हम ऐसे समझ लो ये ए है और ये बी सी है, ठीक है। अब क्या हो सकता है Displacement reaction में, ये ए या तो इस बी के साथ चिपक जाएगा और सी को बाहर निकाल देगा, या फिर क्या होगा, या फिर क्या होगा कि ये ए जो है ना, दूसरी कंडीशन ये है कि ये ए जो है, ये ए जो है वो क्या करेगा, इस सी के साथ चिपक जाएगा और बी को बाहर निकाल देगा। तो इसने इसको डिस्प्लेस किया दोनों केसेस में। इस केस में इसने क्या किया, बी सी में से सी को डिस्प्लेस कर दिया और उसकी जगह खुद आके इसके साथ इसने Chemical Reaction कर ली, कंपाउंड बना लिया, न्यू कंपाउंड। ऐसे ही इसमें क्या किया इसने, इसमें भी क्या किया इसने, इसने बी को डिस्प्लेस कर दिया यहाँ से और सी के साथ खुद एक कंपाउंड, न्यू कंपाउंड बना लिया। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, Displacement reaction. जब कोई एक रिएक्टेंट दूसरे रिएक्टेंट को डिस्प्लेस कर देता है और उसकी जगह खुद आकर कोई नया कंपाउंड बना लेता है तो हम कहते हैं कि Displacement reaction हुई है। थोड़ा सा इसका एग्जाम्पल देखते हैं। तो एग्जाम्पल देखिए आप, इसके एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं, देखिए P B plus C U C L two, ये किसका एग्जाम्पल हो सकता है। इसमें क्या होगा, इसमें Reaction होती है P B C L two plus C U. ये क्या है, एक Displacement reaction है जिसमें लेड और कॉपर क्लोराइड के बीच में Reaction हुई, जिसमें जब Reaction होने पर इसने लेड ने क्या किया, कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया और सी एल क्लोरीन के साथ क्या बना लिया इसने, एक नया कंपाउंड फॉर्म कर लिया। और भी Reaction हो सकती हैं, जैसे कि F E plus, F E plus C U S O four, C U S O four, तो क्या होगा इसमें F E S O four plus C U. इसमें भी क्या किया आयरन ने, आयरन ने जब कॉपर सल्फेट के साथ Reaction की तो इसमें से इसने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया और सल्फेट के साथ क्या बना लिया, बॉन्ड बना लिया। तो इसको हम बोलेंगे कि ये भी क्या है, एक Displacement reaction है, ठीक है। अब अगला Reaction है वो है हमारा double displacement reaction. कुछ इससे मिलता जुलता Reaction है, देखिएगा आप लोग। Double displacement reaction क्या होता है, double displacement reaction समझते हैं यहाँ पर। Double displacement reaction, ठीक है, Double displacement reaction क्या होता है, Double displacement reaction देखिए, Double displacement reaction में क्या होता है ना, आयन का एक्सचेंज होता है, आयन का एक्सचेंज होता है। जैसे कि हमने दो कंपाउंड ले लिए, ये एक ए बी है प्लस दूसरा है सी डी। इसमें क्या होगा, इनके आयन का एक्सचेंज हो जाएगा। ये एक ए एक आयन है, बी भी एक आयन है, सी भी एक आयन है और डी भी एक आयन है। तो इसमें क्या कंपाउंड बनाएंगे ये, या तो ये बना सकते हैं ए सी प्लस बी डी, ठीक है, या तो ये ये फॉर्म कर सकते हैं, या दूसरा केस क्या हो सकता है, ये बनाएंगे A D A D plus B C, ये बना सकते हैं हम। तो इसमें क्या हुआ, आयंस का एक्सचेंज हो गया, इसमें ए के साथ आ गया सी और बी के साथ चला गया डी। ऐसे ही इसमें क्या हुआ, ए के साथ आ गया डी और बी के साथ आ गया सी। अब ये कौन किस के साथ जाएगा वो डिपेंड करता है रिएक्टिविटी पर कि किसके साथ कौन रिएक्ट करेगा, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ सकते हैं, एग्जाम्पल देख सकते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल है Na2SO4 plus BaCl2। जब इसको हम रिएक्ट कराएंगे तो क्या होगा, ये तो बन जाएगा NaCl plus यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा BaSO4, ठीक है, BaSO4, BaSO4। तो देखिए इसमें सोडियम ने क्या किया, इसके साथ बॉन्ड बना लिया, किसको रिप्लेस करके, बेरियम को रिप्लेस करके, और इसने क्या किया, इसको इसके साथ बॉन्ड बना लिया, तो आयनों का एक्सचेंज हो गया। तो हम बोलेंगे कि ये डबल displacement reaction है, दो बार displacement हुआ है ना भाई, ये वाला इसके साथ चिपक गया और ये वाला इसके साथ चिपक गया, तो हम बोलेंगे कि डबल displacement reaction हुआ है क्योंकि दो बार displacement हुआ है, ठीक है। अच्छा, इस ये जो एग्जाम्पल है ना वो प्रेसिपिटेट Reaction का भी है, क्योंकि यहाँ पर ये जब आप इस Reaction को करोगे, जब आप इस Reaction को करोगे तो यहाँ पर, अ, बेरियम का, बेरियम सल्फेट का हमें एक प्रेसिपिटेट मिलता है। प्रेसिपिटेट क्या होता है? प्रेसिपिटेट वो सब्सटेंस होता है जो डिसॉल्व नहीं होता, वाटर में डिसॉल्व नहीं होता, तो हम उसको बोलते हैं प्रेसिपिटेट है वो। और ये Reaction को हम क्या बोलेंगे, प्रेसिपिटेशन Reaction. तो ये डबल displacement reaction का भी एक एग्जाम्पल है और प्रेसिपिटेट Reaction का भी एक एग्जाम्पल है। प्रेसिपिटेट Reaction को हम क्या करते हैं, इस एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई गैस रिलीज होती है या एनर्जी रिलीज होती है, जब भी कोई गैस रिलीज होती है तो हम क्या करते हैं, अपवर्ड एरो का साइन लगाते हैं। लेकिन जब कोई चीज़ सेटल डाउन होती है, प्रेसिपिटेट बनता है, तो हम डाउनवर्ड एरो का साइन लगाते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा। दूसरा एग्जाम्पल क्या हो सकता है इसका, डबल displacement reaction का दूसरा एग्जाम्पल है हमारा NaOH plus HCl। ये एक एग्जाम्पल है। इसमें क्या होगा, Na चला जाएगा Cl के साथ, NaCl बना लेगा, और यहाँ पर OH चला जाएगा H के साथ तो वाटर बना लेगा, तो H2O। ये Reaction बहुत फेमस है, हम अगले चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारी, अ, एसिड बेस Reaction. इसमें क्या होता है, ये एक बेस है और ये एसिड है। जब एसिड बेस रिएक्ट करते हैं तो आपस में क्या बनता है, ये सॉल्ट बनता है और वाटर बनता है, ठीक है। तो ऐसी Reaction हम अगले चैप्टर में बहुत सारी पढ़ने वाले हैं। एक और देख सकते हो आप, NaOH plus H two, uh, NaOH plus plus KCl देख लो, चलो KCl नहीं, सॉरी चलो H two S O four ले लेते हैं, ठीक है, H two S O four, ठीक है। इसमें क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास बनेगा N A H S O four बन जाएगा, यहाँ पर प्लस बनता है हमारे पास वाटर, ठीक है। तो एच टू ओ यहाँ से हमको मिल जाएगा। तो ये भी क्या एक सॉल्ट है, N A H S O four, sodium, sodium hydrosulphate, और ये हमारा वाटर निकल जाएगा। तो ये बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हम पढ़ने वाले हैं अगले चैप्टर में। तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, Double displacement reaction के भी एग्जाम्पल हैं सारे ये, ठीक है। अब हमारी जो लास्ट Reaction है वो हम पढ़ते हैं। लास्ट Reaction क्या है, Oxidation Reduction. तो इसको ध्यान से पढ़ना भाई, Oxidation Reduction, ठीक है ना, Oxidation Reduction ध्यान से पढ़ना। देखिए Oxidation क्या होता है, सबसे पहले हम Oxidation समझते हैं। Oxidation का मतलब क्या होता है, Oxidation. देखिए जब भी किसी Reaction में, जब भी किसी Reaction में ऑक्सीजन जब किसी से रिएक्ट करता है, अ, ऐसे कह सकते हैं कि ऑक्सीजन जब कोई कंपाउंड गेन करता है तो हम बोलते हैं कि Oxidation Reduction, Oxidation reaction हुई है। जैसे एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं, इसमें एग्जाम्पल बताता हूं मैं आपको अभी। एग्जाम्पल है हमारा, जब हम कॉपर को हीट करेंगे किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, तो हीट करेंगे। अच्छा एक आपको मैं एक नई चीज़ बताऊं, हीट मैं यहाँ पर वैसे लिख देता हूँ, कभी-कभी क्या होता है ना, किसी किसी बुक में हीट के लिए ये सिंबल दिया रहता है ट्राइंगल जैसा, एरो के ऊपर ट्राइंगल लगा हुआ, इसका मतलब यह है कि ये कंपाउंड हीट हो रहा है, ठीक है। तो जब कॉपर के साथ हम इसको हीट करेंगे ना, तो क्या होगा, हमारे पास बनेगा C U O two, C U O बनेगा, सॉरी कॉपर ऑक्साइड, ठीक है, टू सी यू ओ, ये कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा। तो ये क्या हुआ, इसमें कॉपर ने क्या किया, ऑक्सीजन को गेन किया, ऑक्सीजन को गेन किया, तो क्या कहेंगे हम कि ये ऑक्सी, ये जो Reaction है वो कौन सी है, Oxidation Reaction है, Oxidation Reaction है, ठीक है ना, Oxidation Reaction है। ऐसे ही जब हम एक और, अ, Reduction की बात करेंगे, जैसे Reduction, ये तो हो गई Oxidation की बात। अच्छा, Reduction Reaction की अगर हम बात करें तो जिसमें से ऑक्सीजन निकल जाता है उसको हम बोलते हैं Reduction Reaction. जैसे यही एग्जांपल ले लेते हैं, C U O plus hydrogen gas, C U O plus hydrogen gas. जब हम इसको हीट करेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, क्या बनेगा हमारे पास, एक तो बनेगा हमारे पास सी you copper निकल जाएगा और साथ में बन जाएगा एच टू ओ, कॉपर निकल जाएगा और साथ में मिलेगा हमारे पास एच टू ओ। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ, ऑक्सीजन निकल गया और ऑक्सीजन निकल गया, तो यहाँ पर हम बोलेंगे कि कॉपर का क्या हुआ है, Reduction हुआ है, लेकिन ऑक्सीजन कहाँ पर जाकर चला गया, हाइड्रोजन के पास जाकर चला गया, हाइड्रोजन के पास जाकर चला गया। तो हम बोलेंगे कि भैया हाइड्रोजन का क्या हुआ, Oxidation. तो हम कहेंगे कि कॉपर का यहाँ पर क्या हुआ है, Reduction, और हाइड्रोजन का क्या हुआ है, Oxidation. ध्यान से सुनिए, फिर से बता रहा हूँ। यहाँ पर क्या है, ये जो ऑक्सीजन है ना कॉपर के साथ हटकर ये हट गया यहाँ से, तो हम क्या बोलेंगे कॉपर का क्या हुआ है, Reduction हुआ है। जबकि ये ऑक्सीजन किससे जाकर चिपक गया, हाइड्रोजन के पास जाकर चिपक गया, तो हम बोलेंगे कि हाइड्रोजन का क्या हुआ है, Oxidation हुआ है। समझ में आया बात, समझ में आ गई ना बात, ठीक है। तो यही एग्जाम्पल क्या है, Redox reaction का भी है। ये Reduction reaction का भी हो सकता है और Redox reaction का भी हो सकता है। क्यों हो सकता है कि Redox reaction का मतलब क्या होता है, Redox reaction का मतलब ये होता है कि जब ऐसी Reaction जिसमें Oxidation और Reduction दोनों हो रहे हों तो हम उसको क्या बोल देते हैं, redox reaction. Redox, redox word is the combined form of oxidation and reduction, and, and reduction, ठीक है ना, Reduction. तो आर ई से Reduction, आर ई डी से Reduction एंड ऑक्स से क्या हो जाएगा, Oxidation. तो देखिए यहां पर, यहां पर कंबाइंड होकर अगर हम बोलें तो कॉपर का क्या हुआ है यहाँ पर, ऑक्सीड Reduction, क्योंकि यहाँ से ऑक्सीजन हट चुका है तो इसका हुआ है Oxidation, और इस, इसका क्या हुआ है, इसका हुआ है Reduction क्योंकि कॉपर में से ऑक्सीजन निकल गया है, और इसका हुआ है Oxidation क्योंकि हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन क्या है, चिपक गया है, ठीक है ना भाई, तो इसका Oxidation हुआ है। तो we can say that this reaction is called redox reaction. कौन सी Reaction है ये, redox reaction, because in this reaction both reaction takes place, redox reaction as well as oxidation oxidation reaction, ठीक है ना। हम कह सकते हैं कि भैया ये किस Reaction का एग्जाम्पल है, ये Redox reaction का एग्जाम्पल है, ठीक है ना। तो आपने पूरी ये पांचों टाइप्स की Reaction पढ़ ली, और इसमें मैंने आपको दो तीन टाइप्स की और भी बताई Reaction, जैसे मैंने भी अब आपको बताया था, आ, कौन सा Reaction बताया था मैंने, प्रेसिपिटेट Reaction बताया था, प्रेसिपिटेशन Reaction. और मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में आपको दो Reaction और बताई थी, एक्सोथर्मिक Reaction बताई थी और एंडोथर्मिक Reaction बताई थी। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे कि एंडोथर्मिक Reaction कौन सी होती है और एक्सोथर्मिक Reaction कौन सी होती है, ठीक है। तो आपका ये चैप्टर यहाँ पर फिनिश हो गया। इसके बाद रेंसिडिटी और कोरोजन है जो कि आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.